हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं worksheet number six. Worksheet number six 14 October 2020 का वर्कशीट है और ये Worksheet class 7th का है। आज का हमारा टॉपिक है विद्युत धारा के तापीय प्रभाव। तो आज हम जानेंगे विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के बारे में। तो चलिए डिस्कस करते हैं Worksheet नंबर सिक्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बच्चों, कार्यपत्रक छः विज्ञान का कार्यपत्रक है। यहाँ आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ आपको आपके कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। आज का हमारा टॉपिक है विद्युत धारा के तापीय प्रभाव। आज हम जानेंगे विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के बारे में। तो यहाँ देखिए, नेहा ने देखा कि उसकी माँ ने खाना पकाने के लिए एक इलेक्ट्रॉनिक हीटर का इस्तेमाल किया और अपने कपड़ों की सलवटें हटाने के लिए बिजली के प्रेस का इस्तेमाल किया। अब देखिए, स्नेहा क्या देख रही है कि उसकी माँ क्या कर रही है, इलेक्ट्रॉनिक हीटर पे खाना बना रही है। जो हीटर किससे चल रहा है, विद्युत से, और उसमें जो वायर यानी उसमें जो तार लगा होता है वह विद्युत से यानी इलेक्ट्रिसिटी से ऊर्जा प्राप्त करके गर्म हो जाता है और उस पर उसकी माँ खाना बना रही है। उसके बाद उसने देखा कि माँ जो है कपड़े पर क्या कर रही है, प्रेस कर रही है। कौन सा प्रेस है, इलेक्ट्रॉनिक, यानी जो इलेक्ट्रिसिटी से चलता है। उसने सोचा कि मेरी माँ आयरन और इलेक्ट्रिक हीटर का उपयोग क्यों करती है। अब देखिए बच्चों, अब उसके मन में यह सवाल आया कि माँ ने खाना इलेक्ट्रिक हीटर पे क्यों बनाया और यह कैसे बना, आयरन से कपड़े कैसे सीधे हो गए। तो छोटे बच्चों के दिमाग में बहुत सारे प्रश्न आते हैं। बच्चों, इलेक्ट्रिसिटी जो है उससे उष्मा निकलती है यानी हीट प्रोड्यूस करता है वो, और जो उष्मा निकलता है उस उष्मा से बहुत सारे कार्य होते हैं। जैसे माँ ने इलेक्ट्रिक हीटर पे खाना बनाया, कैसे बना, तो जो विद्युत से उष्मा निकला उस उष्मा से गर्म होकर के खाना पक गया। आयरन, आयरन जो इलेक्ट्रिक से क्या हुआ, उसे इलेक्ट्रिक से करंट मिला और उससे उसे हीट मिला, जिससे कपड़े इस्त्री हो गए। अब देखिए ये किस प्रकार के कार्य करते हैं, ये किस प्रकार से कार्य करते हैं। स्नेहा के मन में ये सारी बातें आ रही थी। उसका भाई रवि, जो स्नेहा का भाई था, उसने बताया कि यह जो है विद्युत धारा के तापीय प्रभाव, तापीय प्रभाव यानी कि हीट, यानी जो हीट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है उसकी वजह से इलेक्ट्रॉनिक हीटर पे खाना बन जाता है और आयरन से कपड़े प्रेस हो जाते हैं। जब एक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो तार गर्म हो जाता है। यह विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहलाता है। अब देखिए बच्चों, जब हमें आयरन करना होता है तो हम क्या करते हैं, प्रेस को इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करते हैं। इलेक्ट्रिसिटी उसे क्या प्रदान करती है? तापीय प्रभाव, यानी उसे उष्मा देती है और उस उष्मा से हमारे कपड़े प्रेस हो जाते हैं। अब उदाहरण के तौर पे उसने उसे समझाया, जब हम गीज़र का स्विच ऑन करते हैं तो पानी गर्म हो जाता है। कैसे गर्म होता है? तो उसके अंदर एक इलेक्ट्रिक वायर लगा हुआ होता है जो इलेक्ट्रिसिटी से गर्म होता है, विद्युत से गर्म होता है और उससे पानी गर्म हो जाता है। अब देखिए विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का उपयोग किन किन चीज़ों पे होता है। तो ये है हमारा इलेक्ट्रिक आयरन। जब हम इसमें करंट पास कराते हैं यानी विद्युत धारा पास कराते हैं तो हमारा आयरन क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है। उसी तरह इलेक्ट्रिक हीटर भी होता है। इलेक्ट्रिक हीटर भी इलेक्ट्रिसिटी से चलता है और यह भी उष्मा देता है, जिस वजह से खाना आसानी से पक जाता है। आज हम सबके घर में इलेक्ट्रिक केतली है। इलेक्ट्रिक केतली से पानी गर्म कर सकते हैं, चाय गर्म कर सकते हैं। हेयर ड्रायर है, इलेक्ट्रॉनिक रॉड है, जिससे सर्दियों में हम क्या करते हैं, पानी गर्म करते हैं नहाने के लिए। बहुत सारे लोगों के घर में गीज़र लगा होता है। विद्युत टोस्टर भी है, जिससे आप फटाफट टोस्ट को गर्म कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल हम विद्युत धारा के तापीय प्रभाव से कर पाते हैं। जो तापीय प्रभाव हमें विद्युत धारा से मिलता है उससे ये सारी चीज़ें कार्य करती हैं। विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के कुछ और उपयोग। अब देखिए कुछ और उपयोग दिया हुआ है। कुछ विशेष पदार्थों के बने तारों से जब अधिक विद्युत धारा प्रभावित होती है तब वे शीघ्र ही पिघलकर टूट जाते हैं। इन तारों का उपयोग विद्युत फ्यूज बनाने में किया जाता है। अब देखिए जब अत्यधिक विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो तार क्या हो जाता है, पिघल जाता है और पिघल करके टूट जाता है। और इनका प्रयोग किस चीज़ के लिए किया जाता है, तो विद्युत फ्यूज़ बनाने के लिए किया जाता है। बच्चों विद्युत फ्यूज़ जो होता है वो बहुत ही उपयुक्त साधन है। किसके लिए? इलेक्ट्रिक से यानी विद्युत धारा से यह हमें सुरक्षित रखता है।
अब आगे देखिए विद्युत फ्यूज़ का क्या काम है। विद्युत फ्यूज़ एक सुरक्षा युक्त है जो विद्युत परिपथ की क्षति तथा संभावित आग के प्रति सुरक्षा प्रदान करता है। बच्चों, विद्युत जितना ही उपयोगी है वह उतना ही हमारे लिए हार्मफुल भी है। अगर हम उसका सही से उपयोग नहीं करेंगे तो वह हमारे लिए नुकसानदेह है। हमें हमेशा विद्युत से अब पानी को दूर रखना चाहिए, क्योंकि पानी जो है वह क्या कहा जाता है, विद्युत का सुचालक है। हमें कम से कम विद्युत वाली चीज़ों का उपयोग करना चाहिए। अब देखिए कुछ अभ्यास दिया हुआ है, इन्हें हमें सॉल्व करना है। बिजली के कम से कम पाँच उपकरणों की एक सूची बनाइए जहां विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का उपयोग होता है। तो बच्चों इसका उत्तर आप यहाँ से लिख सकते हैं। देखिए प्रश्न संख्या एक का उत्तर आप इसमें से लिख सकते हैं। आपको पांच वस्तुओं के नाम लिखने हैं, तो आप इलेक्ट्रिक आयरन लिख सकते हैं। इलेक्ट्रिक आयरन क्या करता है? इलेक्ट्रिक से यानी कि विद्युत धारा से तापीय प्रभाव यानी ताप लेकर के हमारे कपड़ों को सीधा करता है। इलेक्ट्रिक हीटर क्या करता है? यह भी विद्युतीय धारा के प्रभाव से गर्म होता है और इस पर खाना पकता है। दूसरा इलेक्ट्रिक केतली, इसमें हम चाय बना सकते हैं, पानी गर्म कर सकते हैं। तीसरा इलेक्ट्रिक रॉड, इलेक्ट्रिक रॉड से क्या किया जाता है? पानी गर्म किया जाता है। सर्दियों के दिनों में बहुत बच्चों के घरों में यही इलेक्ट्रिक रॉड होगा, कुछ बच्चों के घरों में ही गीज़र लगा होता है। और यह हो गया हमारा पांचवा विद्युतीय टोस्टर। हम इस पे क्या करते हैं? अपने टोस्ट को गर्म करते हैं। यह हमारे टोस्ट को गर्म करने में हमारी मदद करता है। तो ये सब किससे कार्य करता है? विद्युत धारा से। विद्युत धारा से उष्मा लेकर के ये सभी कार्य करते हैं। दूसरा प्रश्न है बच्चों, एक दीप्त विद्युत बल्ब को छूना नहीं चाहिए, क्यों? बच्चों, एक जलते हुए विद्युत बल्ब को इसलिए नहीं छूना चाहिए क्योंकि उसमें विद्युत धारा प्रवाह करती रहती है। अगर आप उसे छुएंगे तो क्या लगेगा? करंट, और यह करंट आपको नुकसान पहुंचा सकता है, यहाँ तक कि करंट जानलेवा होता है। इसीलिए एक दीप्त विद्युत बल्ब या किसी भी ऐसे इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों को नहीं छूना चाहिए जिसमें करंट पास हो रही हो, यानी विद्युत धारा प्रवाहित हो। तीसरा प्रश्न है, एक विद्युत फ्यूज से आप क्या समझते हैं? तो देखिए बच्चों, इसका उत्तर यहाँ है। आप यहाँ से लिख सकते हैं तीसरे प्रश्न का उत्तर।
प्रश्न एक विद्युत फ्यूज से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ देखिए, एक विद्युत फ्यूज जो विद्युत परिपथ की क्षति तथा संभावित आग के प्रति सुरक्षा प्रदान करता है। तो ये हो गया आपके प्रश्न संख्या तीन का उत्तर। आप यहाँ से प्रश्न संख्या तीन का उत्तर लिख सकते हैं। बच्चों, मैं कामना करती हूँ इस कोविड के सिचुएशन में आप सभी सुरक्षित होंगे। आप हमेशा नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन से और पानी से धोएं। जब भी आप घर से बाहर खेलने निकलें तो गंदे हाथों से अपने मुंह, अपने नाक और अपने आँख को ना छुएं। तो ये वर्कशीट यहीं समाप्त होता है। मुझे आशा है ये वर्कशीट आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको समझने में किसी भी प्रकार की समस्या हुई हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपकी समस्याओं का समाधान करेंगे। तो मिलते हैं अगले वर्कशीट में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वर्कशीट में। आप सबका धन्यवाद।